हरियाणा विधानसभा की बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की हुई बैठक, शीतकालीन सत्र को एक दिन के लिए बढ़ाने का हुआ फैसला। कल से शुरू होगा हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र। विधानसभा के शीतकालीन सत्र की अवधि बढ़ाए जाने पर बोले भूपेंद्र सिंह हुड्डा, कहा विपक्ष के जोर देने पर सत्र का एक दिन बढ़ाया गया समय, 3 दिन में नहीं हो सकती थी सभी मुद्दों पर चर्चा। सुप्रीम कोर्ट पहुंचा गुरुग्राम में खुले में नमाज का मामला, मुख्य सचिव और डीजीपी के खिलाफ अवमानना याचिका दायर। याचिकाकर्ता ने कहा सरकार नमाज में बाधा डालने वालों पर नहीं लगा पाई लगाम। नारकीय जीवन जीने को मजबूर भवानी खेड़ा वार्ड नंबर 2 के निवासी, गलियों में भरा रहता है गंदा पानी, शिकायतों के बाद भी नहीं किया गया समाधान, बरसात के मौसम में बढ़ जाती है परेशानी। एक बार फिर से हर खबर की खबर का हुआ असर, गुरुग्राम में बच्चे के साथ हुई मारपीट पर ह्यूमन राइट्स संस्था ने लिया संज्ञान, पुलिसकर्मियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग, अतिक्रमण हटाने के नाम पर की थी पिटाई। और बैंकिंग विधेयक संशोधन बिल 2021 के विरोध में 2 दिनों तक बैंक रहेंगी बंद, प्रदेश में भी दिख रहा है हड़ताल का व्यापक असर। नमस्कार, आप देख रहे हैं Har Khabar Haryana और आपके साथ मैं हूं अमित शर्मा। शुक्रवार से हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू होने जा रहा है। इस सत्र से पहले गुरुवार को बीएससी की बैठक हुई है, जिसमें सत्र को एक दिन के लिए बढ़ाने का फैसला लिया गया। यानी अब यह सत्र 17 दिसंबर से शुरू होकर 22 दिसंबर तक चलेगा। सत्र के हंगामेदार रहने के पूरे आसार हैं। रिपोर्ट देखिए।
हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र कल से शुरू हो रहा है। सत्र शुरू होने से पहले आज बीएसी की बैठक हुई, जिसमें सत्र को एक दिन और बढ़ाने का फैसला लिया गया। यानी अब ये सत्र 17 दिसंबर से 22 दिसंबर तक चलेगा।
विधानसभा की जो बिजनेस एडवाइजरी कमेटी, जिसमें ये निर्णय होता है कि हाउस कितने दिन चलेगा। टेंटेटिव सरकार की तरफ से जो कार्यक्रम आया था वो 17 तारीख से 21 तारीख तक था। 18-19 की छुट्टी थी, 3 दिन का था। लेकिन बिजनेस एडवाइजरी कमेटी की मीटिंग में ये तय किया कि अब ये सत्र 22 तारीख तक चलेगा और जो भी बिजनेस हमारे पास आया है अभी तक लगभग 170 स्टार्ड क्वेश्चन है, 165 के करीब जो है वो अनस्टार्ड है और 33 कॉल अटेंशन मोशन जो आए, 2 एडजर्नमेंट मोशन है, 1 प्राइवेट मेंबर बिल है और 6 सरकारी जो बिल हैं वो अभी तक हमारे पास आए।
विधानसभा सत्र को बढ़ाने को लेकर डिप्टी सीएम ने कहा कि सत्र को इसलिए बढ़ाया गया है क्योंकि विपक्ष के नेताओं की तरफ से कहा जा रहा था कि उनको अपनी बात रखने के लिए वक्त नहीं दिया जाता।
जिस तरीके से पिछली बार भी कई सदस्यों को बोलने का मौका नहीं मिला, इस पर तमाम मेंबरों ने बीएसी में चर्चा भी करी और इसलिए ये निर्णय लिया है कि जो पहले अवधि 21 तारीख को दोपहर तक थी उसको बढ़ाकर, क्योंकि आखिरी दिन डबल सिटिंग नहीं हो सकती, एक सिटिंग और बढ़ाई जाए और 22 तारीख तक बढ़ाने का निर्णय लिया है, जिसमें तमाम जो विषय हैं उन पर मेंबर हाउस के विस्तार में चर्चा कर पाएंगे।
वहीं बीएसी की बैठक में मौजूद रहे नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि कल 12 बजे कांग्रेस विधायक दल की बैठक होगी, जिसमें सरकार को घेरने के लिए रणनीति बनाई जाएगी। साथ ही कहा कि विपक्ष के कहने पर सत्र की अवधि एक दिन और बढ़ाई गई। भर्ती घोटाला, किसानों के मुद्दे और कानून व्यवस्था को लेकर हम सरकार को सदन में घेरेंगे।
3 दिन का शेड्यूल रखा था, तो मैंने कहा था भाई और दिन बढ़ाओ, तो 22 तक रखा और ये फैसला हुआ है कि 22 को फिर सेंस ऑफ the house ले लेंगे, बढ़ा है।
सर कल जिस तरह पहला दिन है।
अभी सर ये एक मिनट, ये मान के चला जाए कि 22 को हाउस रहेगा, क्योंकि पहले 17 4 दिन एक दिन बढ़ा दिया आपके मान।
हाँ, 22 को तो है, वो तो एक दिन बढ़ गया, लेकिन साथ ये भी हुआ है कि भाई 22 को फिर जो है जरूरत पड़ी तो फिर उसको और एक्सटेंड कर देंगे हाउस की सेंस के।
पटेल जी इधर कर लो, मेरी आईडी नहीं दिख रही।
तो विपक्ष ने अपने इरादे जाहिर कर दिए हैं, जिससे विधानसभा का यह सत्र हंगामेदार रह सकता है, जहां विपक्ष सरकार को भर्तियों में धांधली, किसान, किसान आंदोलन, महंगाई, कानून व्यवस्था जैसे मामलों पर घेरने की कोशिश करेगा। वहीं सरकार की ओर से तथ्यों और आंकड़ों के साथ हर सवाल का जवाब देने की तैयारी की गई है। कुल मिलाकर सत्ता पक्ष और विपक्ष दोनों ने अपनी अपनी तैयारी पूरी कर ली है। अब इंतजार है विधानसभा के शीतकालीन सत्र के शुरू होने का। Har Khabar Haryana के लिए चंडीगढ़ से विकेश के साथ रवि चंदेल की रिपोर्ट।
इधर बैंकिंग विधेयक संशोधन बिल 2021 के विरोध में देश के राष्ट्रीय बैंकों ने 16 और 17 दिसंबर को हड़ताल का आह्वान किया है, जिसका व्यापक असर प्रदेश में भी देखने को मिला। बैंकों की हड़ताल आज और कल यानी कि 2 दिन रहने वाली है। राष्ट्रीय बैंकों के कर्मचारी कई जिलों में बैंकों के बाहर निजीकरण का विरोध करते हुए दिखाई दिए। रिपोर्ट देखिए।
बैंकिंग विधेयक संशोधन बिल 2021 के विरोध में देश के राष्ट्रीय बैंकों के कर्मचारी दफ्तर की बजाय सड़कों पर नजर आए। बैंक कर्मचारी बैंकों के निजीकरण का विरोध कर रहे हैं, जहां पूरे देश में राष्ट्रीय बैंकों के 2 दिन के हड़ताल का आह्वान किया गया है, तो वहीं प्रदेश में भी बैंकों की हड़ताल का असर देखने को मिला। प्रदेश के अलग अलग जिलों से हड़ताल की तस्वीरें सामने आई, जहां बैंक कर्मचारियों ने इकट्ठा होकर बैंकों के बाहर निजीकरण का विरोध करते हुए केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की।
हाय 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 हाय।
आपको अलग अलग जगहों की 4 तस्वीरें दिखा रहे हैं। बैंकों के बाहर प्रदर्शन की तस्वीरें बल्लभगढ़, कैथल, हिसार और रेवाड़ी की हैं, जहां बैंक कर्मचारियों ने केंद्र सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और बैंकिंग विधेयक संशोधन बिल 2021 का विरोध किया।
Circle secretary All India Punjab National Bank Officer Association Rewari circle secretary हूँ। हमने यूनाइटेड फोरम बैंक यूनियन ने डिसाइड किया है कि 2 दिन की सांकेतिक हड़ताल करेंगे जो बैंकों का निजीकरण हो रहा है इसके विरोध में। साथ में जो 2021 बैंकिंग लॉ अमेंडमेंट बिल सरकार जो ला रही है संसद में, उसको वापस लेने की हमारी मांग है। हमारी दो ही मांग, मेन मांग हमारी ये निजीकरण बंद करो, बैंकिंग लॉ अमेंडमेंट बिल वापस लो, क्योंकि निजीकरण जनता के लिए धोखा है।
अब आपको प्रदेश के एक और भी अलग जगहों की तस्वीरें दिखाते हैं। फरीदाबाद यूनिट में निजीकरण के खिलाफ पंजाब नेशनल बैंक के कर्मचारियों और अधिकारियों ने एक विशाल प्रदर्शन आयोजित किया। बैंक कर्मचारियों का कहना है कि पब्लिक सेक्टरों के बैंकों के निजीकरण से अर्थव्यवस्था के प्राथमिकता वाले क्षेत्रों को नुकसान होगा और इससे स्वयं सहायता समूहों, ग्रामीण अर्थव्यवस्था के कर्ज प्रवाह पर भी असर पड़ेगा।
आज हड़ताल सरकार दो बैंकों को बेचने का बिल ला रही है पार्लियामेंट में, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन ओवरसीज बैंक। उसका हम घोर विरोध करते हैं, उसकी निंदा करते हैं। इसके बाद अगर सरकार नहीं मानती है तो हमारी फरवरी में और दो स्ट्राइक हैं और हम इसको किसी भी हद तक आंदोलन में जाएंगे। इंडेफिनिट स्ट्राइक तक हम इसको संघर्ष करेंगे।
अगर आगे नहीं मानी तो क्या करोगे?
इंडेफिनिट स्ट्राइक जाएंगे और जनता को जोड़ेंगे, दूसरी ट्रेड यूनियन का साथ लेंगे। ये तो आम जनता का झगड़ा है, ये सिर्फ बैंक एम्प्लॉइज का झगड़ा नहीं है।
बैंकों की हड़ताल की तस्वीरें अंबाला शहर से भी निकलकर सामने आई, जहां बैंक कर्मचारी और अधिकारी धरने पर बैठ गए। सभी कर्मचारियों ने सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और बताया कि यह हड़ताल लोगों को परेशान करने के लिए नहीं बल्कि लोगों की भलाई के लिए की जा रही है। अंबाला के बाद अब आपको जींद जिले की तस्वीरें से रूबरू कराते हैं। जींद में बैंक कर्मचारी सड़कों पर उतरे और लघु सचिवालय तक पैदल मार्च निकाला। बैंक कर्मियों ने 17 दिसंबर तक बैंक बंद रखने का ऐलान किया है। बैंक कर्मचारियों का कहना है कि सरकार निजीकरण में लगी है और सरकार बैंकों को निजी हाथों में दे देगी, जिसके बाद रोजगार का संकट भी पैदा होगा। अंबाला और जींद के बाद अब पानीपत से बैंक हड़ताल की तस्वीरें सामने आई हैं। यहां भी केंद्र सरकार के खिलाफ बैंक कर्मचारियों ने हड़ताल का आह्वान किया और इसके साथ ही बैंक कर्मियों ने कहा कि सरकार अपने चहेतों को फायदा पहुंचाना चाहती है, जिससे गरीब आदमियों का नुकसान होगा। ये तस्वीरें चरखी दादरी की हैं, जहां बैंक कर्मचारियों ने निजीकरण के विरोध में शहर भर में प्रदर्शन किया। कर्मचारी नेताओं का कहना है कि सरकार सभी सरकारी महकमों को निजीकरण करना चाहती है। हम सरकार को मुनाफा कमा कर दे रहे हैं, फिर भी बैंकों का निजीकरण किया जा रहा है। अब बात करते हैं फतेहाबाद की, जहां बैंक कर्मचारियों की हड़ताल से 300 करोड़ रुपए का टर्नओवर प्रभावित हुआ। आक्रोशित कर्मचारियों ने इसे सरकार की सोची समझी साजिश बताया।
ये तस्वीरें भिवानी की हैं। United forum of bank union, जिसमें यूनियन ने निजीकरण को लेकर कामकाज पूरा ठप करके रखा। कर्मचारियों का कहना है कि ये निजीकरण पब्लिक के हित में नहीं है। सरकार इस तरह की विनाशकारी नीतियां वापस नहीं लेती तो भविष्य में ये नीतियां देश को आर्थिक गुलामी की तरफ धकेलेंगी। दूसरी तरफ बैंक की हड़ताल से लोगों को भी काफी परेशानी का सामना करना पड़ा।
आज जो हड़ताल है, इनकी अपनी मांगे हैं कि प्राइवेटाइजेशन नहीं होनी चाहिए और अगर देखा जाए तो कुछ हद तक बात भी ठीक है, 100% प्राइवेटाइजेशन तो होनी नहीं चाहिए, क्योंकि जब ये सरकारी बैंक बनाए गए थे वो इसी उद्देश्य से बनाए गए थे कि गरीब आदमी को इसका लाभ मिले, और अगर सारा ही प्राइवेटाइज कर दिया गया तो गरीब आदमी को लाभ से बहुत वंचित हो जाएगा।
हालांकि अब देखना होगा कि बैंक कर्मचारियों की हड़ताल से इनकी समस्या का समाधान निकलता है या फिर बैंक कर्मी आगे भी हड़ताल करने को मजबूर होंगे। ब्यूरो रिपोर्ट, हर खबर।
चरखी दादरी जिले के झोझूकला ब्लॉक में मुख्यमंत्री अंत्योदय परिवार उत्थान मेले का आयोजन किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि के तौर पर बीजेपी के पूर्व विधायक और बीजेपी किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष सुखविंदर सिंह माढ़ी ने शिरकत की। साथ ही विशिष्ट अतिथि के रूप में अतिरिक्त उपायुक्त मुनीष नागपाल भी पहुंचे। इस मौके पर कई विभागों की ओर से जरूरतमंद लोगों की आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के उद्देश्य से स्टॉल्स भी लगाए गए। आपको बता दें कि ये मेला 2 दिन तक चलेगा। वहीं सुखविंदर सिंह माढ़ी ने बताया है कि केंद्र और राज्य सरकार सभी वर्गों के हित को ध्यान में रखते हुए कई तरह की जन कल्याणकारी योजनाएं भी चला रही है।
देश में हर ब्लॉक के ऊपर हमारे मुख्यमंत्री जो अंत्योदय उत्थान मेले हैं, इनका आयोजन किया जा रहा है। इसी के तहत हम सब आज यहाँ हमारे एडीसी साहब, हमारे एसडीएम साहब, बीडीओ साहब, ये सारे सारी टीम हम झोझू कला के अंदर आए हैं और यहाँ 19 काउंटरों के माध्यम से अलग अलग विभागों के 19 काउंटर हैं, जिसमें शुरुआत में अगर कोई व्यक्ति आता है तो वो अपने फैमिली आईडी के अनुसार उसकी कितनी इनकम है और उसके बाद उसको ये बताया जाता है कि उसको किस किस प्रकार की योजनाएं हैं, उनका लाभ मिल सकता है और व्यक्तिगत वो भी इच्छा रखता है कि वो क्या चाहता क्या है, तो उसी अनुसार उनको अलग अलग काउंटरों के माध्यम से सब विभागों ने अपने काउंटर लगा रखे हैं। वो क्या क्या स्कीम सरकार की हैं, उस स्कीम के तहत उसको किस प्रकार से वो बेनिफिशरी के तौर पे दे सकते हैं, उस स्कीम के तहत क्या क्या योजनाओं का लाभ उनको मिलेगा, उस स्कीम के तहत उसको ऋण कितना मिल जाएगा, उसमें ब्याज कितना लगेगा, उसमें सब्सिडी कितनी सरकार की है। तो ये एक हरियाणा प्रदेश की सरकार, और मैं ये कहूँगा कि पहली बार ऐसा किसी प्रदेश के अंदर या किसी प्रदेश के मुख्यमंत्री के द्वारा या किसी सरकार के द्वारा।
कैथल के लघु सचिवालय में जिला कष्ट निवारण समिति की बैठक का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने की। परिवहन मंत्री ने 9 नई और 7 पुरानी शिकायतों पर सुनवाई की। परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने गांव में अवैध शराब के खुर्दे हटाने की शिकायत पर कड़ा संज्ञान लिया और उप आबकारी एवं कराधान आयुक्त को निर्देश जारी किए हैं कि मोहल्ले में अवैध खुर्दे नहीं होने चाहिए। इसके साथ साथ उन्होंने पुलिस विभाग के अधिकारियों को कहा है कि मोहल्ले में अगर कोई अवैध रूप से शराब बेचता है तो उसके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाए।
ये सरकार ने जो सरकार की पॉलिसी आप बता रहे हैं, सरकार ने इस तरह की 2 लाख रुपए जिनकी इनकम है वो पेंशन के पात्र नहीं है। और इसकी जो भी है मुख्यमंत्री बैठ के बात करेंगे। इस तरह में कोई परेशान है, हमने कहा कोई मर्जी से छोड़ना चाहे छोड़ सकता है, कोई इस तरह से कोई परेशान है उसके बारे में हमारी कमेटी बैठ के बात करेंगे। जो आपने जानकारी दी है उस पर लेंगे।
तो जैसे जैसे देवीलाल जी ने जो शुरू करी थी ये पेंशन सर, उसके अंदर कोई क्लास नहीं था इस बात का भाई इसकी इनकम कितनी हो।
अरे क्लास पहले नहीं था, अब डल गया होगा, मतलब आप ही तो बता रहे हैं क्लॉज डाल दिया उसमें, तो इस तरह की जानकारी ले लेंगे, पता करें।
अच्छा सर, हाँ जी हाँ जी, ठीक है
सर क्या कितनी ग्रीवेंसेज रखी गई है आज की मीटिंग में, कितनी सोल्व हुई, कितनी पेंडिंग है?
आज 16 ग्रीवेंस थी जिसमें से 11 ड्रॉप हुई हैं और बहुत लंबे समय के बाद कैथल में ग्रीवेंस अपनी रखी गई है। और ये ग्रीवेंस हर महीने जो भी मंत्री जिसकी दायित्व होगा वो हमेशा आएगा। और मैं अधिकारियों को कहा है कि छोटी छोटी शिकायतों को अधिकारी अपने लेवल पर निपटाने का काम करें और जो प्रदेश के लेवल पर प्रदेश, जो मंत्री के लेवल मंत्री उसको निपटाने का काम करेंगे। और इस बात की मुझे खुशी है कि विधायक है, संगठन के लोग हैं, अधिकारी लोग हैं, कि सब लोगों ने मिलकर सारी जितनी जो शिकायत थी उनको पहले मेरे से पहले निपटाने का प्रयास करा, जो नहीं थी अब वो।
करीब 11 दिन बीत जाने के बाद भी ट्रांसपोर्ट अपनी मांगों को लेकर, यानी कि जो ट्रांसपोर्टर्स हैं वो हड़ताल पर बैठे हैं। कांग्रेस के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह के कार्यकाल में पूरे पंजाब में ट्रांसपोर्ट यूनियन को भंग कर दिया गया, लेकिन आचार संहिता लगने के एक महीने पहले पंजाब के ट्रांसपोर्टर जीरकपुर मोहाली मार्ग पर अपनी मांगों को लेकर हड़ताल पर बैठे हैं। गौर करने वाली बात यह है कि ट्रांसपोर्टर्स ने यह हड़ताल अनिश्चित काल तक के लिए रखी है और इन सभी का कहना है कि किसान आंदोलन से जुड़ी सभी जत्थेबंदियां इनका साथ देने के लिए आने वाले समय में हड़ताल पर बैठेंगी। लेकिन देखने वाली बात यह है कि चुनावी माहौल में कांग्रेस का एक भी नेता इनकी मांगों को जानने के लिए यहां नहीं पहुंचा। साथ ही इन्हें यह भी अब डर सता रहा है कि चुनाव आयोग की ओर से आचार संहिता भी हो सकता है कि लगा दी जाए, क्योंकि चुनावों में अब बहुत ज्यादा समय बचा नहीं है और जैसे ही चुनाव की तारीखों का ऐलान होगा आचार संहिता लागू हो जाएगी और इसीलिए ये ट्रांसपोर्टर्स चाहते हैं कि उससे पहले पहले उनकी समस्या का समाधान हो जाए।
गृहमंत्री अनिल विज ने शहीदों पर बोलते हुए कहा है कि 1971 में युद्ध के दौरान युद्ध के मैदान में सैनिकों की ओर से जीत हासिल की गई, इस जंग को जीता गया, लेकिन राजनेता शिमला एग्रीमेंट की टेबल पर हम हार गए थे। अगर हम चाहते तो जो युद्धबंदी थे उनको छोड़ने के बदले में हम पीओके ले सकते थे, लेकिन हमने कोई बार्गेनिंग नहीं की। ये बहुत बड़ी भूल थी जिसे हम आज तक भुगत रहे हैं।
1971 में सैनिकों द्वारा युद्ध के मैदान में जीती गई जंग को राजनेता शिमला एग्रीमेंट की टेबल पर हार गए। हमारे पास 90,000 युद्धबंदी थे, POWs थे। अगर हम चाहते तो हम पाकिस्तान से बार्गेन कर सकते थे, हम पाकिस्तान से POK लेने की मांग कर सकते थे, लेकिन हमने ऐसा कुछ नहीं किया और उनके POW वापस कर दिए। ये बहुत बड़ी भूल थी जिसको आज तक।
प्रदेश सरकार ने जमींदारों और किसानों को सुविधा देने के लिए भूमि वेब पोर्टल लॉन्च किया है, जिसके बाद प्रदेश के जमींदारों और किसानों को अनेक तरह की समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। भूमि खरीदने और बेचने के लिए जमींदारों और किसानों को सरकारी दफ्तरों के चक्कर पहले काटने पड़ते थे, लेकिन अब सरकार की तरफ से लॉन्च की गई इस भूमि वेब पोर्टल के जरिए जमींदारों और किसानों की समस्याओं को खत्म कर दिया जाएगा। ई भूमि पोर्टल के जरिए जमींदार ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाकर अपनी जमीन आसानी से बेच पाएंगे। इस दौरान उन्हें दलालों और पटवारियों के झांसे में भी नहीं आना पड़ेगा। सिरसा के किसानों ने सरकार की तरफ से लॉन्च की गई इस भूमि पोर्टल स्कीम का स्वागत किया है।
सरकार ने जो ई भूमि वेबसाइट लागू की है वो किसानों के लिए एक वरदान सिद्ध होगी। इससे हम अपनी ज़मीन आसानी से सरकार को बेच सकेंगे। पहले ये दिक्कत होती थी फर्द निकलवाने के लिए, इसने सरकार ने बहुत आसान कर दिया है। ये किसानों के लिए बहुत ही वरदान।
चरखी दादरी जिले के भारतीय जनता पार्टी के किसान मोर्चा प्रदेश अध्यक्ष और पूर्व विधायक सुखविंदर माणी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन दुधवा गांव के खेतों में किसानों के बीच बैठकर सुना। इस दौरान प्रधानमंत्री का संबोधन सुनते हुए उन्होंने किसानों से खेती संबंधित जानकारी ली, उनका हालचाल जाना। किसान भी अपने बीच किसान मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष सुखविंदर माणी को पाकर खुश दिखाई दिए। पीएम का संबोधन सुखविंदर माणी ने सुना और बीजेपी किसान मोर्चा के अध्यक्ष माणी किसानों के बीच यहां पहुंचे। उन्होंने उनकी समस्याओं को सुना और इसके साथ ही उनको जल्द समाधान का भरोसा भी दिया।
पहले बड़े कदम।
बजट खेती जिसकी आज आवश्यकता है, आज देश का किसान डीएपी, यूरिया और जो डीडीटी कीटनाशक हैं उनको डालकर जो हमारी प्राकृतिक खेती जिस प्रकार की थी, जो हमारी परंपरागत खेती थी, जो जीरो बजट खेती थी, खर्चा जिसके अंदर नहीं होता था, उस प्रकार की खेती को छोड़ के और हमने ये जो नया प्रारूप हरित क्रांति के बाद में अपनाने का काम किया, निश्चित तौर पे इस पे उत्पादन तो बढ़ा, परंतु हमारे जीव जंतुओं के लिए, हमारी जो खुद की सेहत के लिए ये बहुत नुकसानदायक है और इसमें अत्यधिक खर्चा है। प्रति एकड़ का अगर आप खर्चा निकालेंगे तो जो उत्पादन किसान का होता है और खर्चा अगर मिलाते हैं तो निश्चित तौर पे जो लाभ किसान को मिलना चाहिए वो इसमें नहीं मिल पाता। तो आज का जो संबोधन है आचार्य देवव्रत जी और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा जो संबोधन किया गया है, जीरो बजट खेती को बढ़ावा देने के लिए किस प्रकार से हमारे देश का किसान अपने आप को आगे बढ़ाने का काम करे, निश्चित तौर पे अगर हमारा किसान इस प्रकार से अपने आप को आगे बढ़ाने का काम करता है तो आने वाले समय में हमारा जो किसान है।
और चलिए अब बात करेंगे नारनौल की। नारनौल शहर में अवैध कॉलोनियों के कंस्ट्रक्शन पर सरकार ने शिकंजा कसा है। नारनौल नगर योजनाकार विभाग ने अवैध रूप से बिल्डिंग बनाने वाले लोगों पर एक्शन लिया है और भूमि पर अवैध कंस्ट्रक्शन को लेकर रोक लगाई है।
अनऑथराइज्ड कॉलोनीज के अगेंस्ट डिपार्टमेंट लगातार सख्ती से रवैया अपना अपनाए हुए और पिछले 1-1.5 साल में बात करें तो 165 एकड़ एरिया के अगेंस्ट हम कार्रवाई कर चुके हैं। लगभग 50 से 60 डेमोलिशन ड्राइव हम अब तक एग्जीक्यूट कर चुके हैं पिछले एक साल में। एफआईआर की बात करें तो मोर देन 30 एफआईआर हम अब तक रजिस्टर करवा चुके हैं जी। उसका इम्पैक्ट बिल्कुल सिटी में देखने को मिल रहा है। जो भी हमने अब तक कार्रवाई की है, लोग उसको रेगुलराइज करवाने के लिए अब अपनी कार्रवाई कर रहे हैं और डिपार्टमेंट के पास ऑलमोस्ट 15 एप्लीकेशन के आसपास अभी।
किसानों की परेशानी खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। पहले किसान डीएपी की खाद की कमी से जूझ रहे थे, वहीं अब यूरिया खाद की कमी से किसान परेशान है। किसान सुबह से ही यूरिया खाद के लिए लाइन में लग जाते हैं। हालांकि प्राइवेट ट्रेडर्स के पास यह खाद उपलब्ध है, लेकिन सरकारी खाद बिक्री केंद्र पर यूरिया नहीं मिल पा रहा है। फतेहाबाद में सरकारी खाद बिक्री केंद्र पर यूरिया के लिए किसानों की लंबी लंबी लाइनें देखने को मिल रही हैं। सरकारी बिक्री केंद्र के खुलने का समय 9 बजे का होता है, लेकिन 10 बजे तक कार्यालय नहीं खुलता। जब कार्यालय खुलता भी है तो किसानों को सीधा जवाब दिया जाता है कि उनके पास यूरिया है ही नहीं, यूरिया का स्टॉक खत्म है।
ये सब खाद के लिए खड़े हैं। पहले डीएपी नहीं मिल रही थी, अब यूरिया के लिए खड़े हैं। सुबह 5 बजे से लाइन लगी होती है और 10 बजे आकर ये बोलते कि खाद ही नहीं है हमारे पास, तो 10 बजे वापस किसानों को भेज देते हैं। फिर अगले दिन सुबह 5 बजे फिर लाइन लगती है और अगले दिन वापस भेज देते हैं कि खाद है ही नहीं। प्राइवेट सभी दुकानों पर मिल जाती है, लेकिन सरकारी दुकानें अभी तक 9 बज चुके हैं, अभी तक दुकानें खोली नहीं थी। अब दुकान खोली और खोलते ही इन्होंने ये आंसर दिया कि हमारे पास खाद है ही नहीं, आप वापस अपने घरों में जा सकते हो।
तो क्या कह रहे हैं ये, कब तक आएगी?
ये हर रोज बोलते कि कल आएगी, कल आएगी, कल आएगी, करते करते 15 दिन हो चुके हैं, अभी तक कोई।
करैत से सामने आया है 50 लाख की फिरौती का मामला, जहां एक जनता किराना स्टोर संचालक से फोन कॉल के जरिए मांगी गई है 50 लाख रुपए की फिरौती। साथ ही रकम नहीं देने की सूरत में जान से मारने की धमकी भी दी गई। किराना स्टोर संचालक रामफल ने बताया है कि उनको बताया गया है कि उनसे फिरौती मांगी जा रही है और पुलिस को उन्होंने इस बारे में सूचित किया है, जिस पर पुलिस ने रंगदारी का मामला दर्ज किया है और कार्रवाई की बात कही है।
देखिए, 3 दिसंबर 2021 को एक जनता किराना स्टोर का मालिक है रामपाल। तो रामपाल नाम के आदमी के मोबाइल पर किसी अनजान नंबर से एक कॉल आई थी और वो उसमें 50 लाख की फिरौती मांग रहा था और वो बिन्नी गैंग के इशारे पर वो फिरौती मांग रहा था, जैसा कि उसने कॉल में ऑडियो रिकॉर्डिंग में बात सुनी जा सकती है। तो हमने इसमें मेरे से दुकानदार मिलने के लिए आए थे अपने ऑफिस में कुछ देर पहले, 20-25 दुकानदार, और उसमें शिकायत करता भी था। तो हमने उसकी शिकायत ले ली है और इस संबंध में हमने आम FIR दर्ज कर देंगे और आगे की हम कार्रवाई कानून अनुसार कार्रवाई करेंगे।
तो कब आई थी ये कॉल?
ये कॉल 3 दिसंबर 2021 को है और उसके 2 दिन बाद 5 दिसंबर को भी 3-4 दूसरे नंबर से 3-4 मिस कॉल भी देखी गई है। तो हम जैसा भी हमारा टेक्निकल सर्वेलेंस है तो उसकी मदद लेकर हम उन नंबरों को ट्रेस करेंगे कि ये नंबर किसके हैं और कॉल।
भले ही कृषि कानून वापस ले लिए गए हों, लेकिन किसान अपने घरों को वापस भी लौट रहे हैं। जिन पार्टियों की ओर से कृषि कानूनों का समर्थन किया गया था, उनकी मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। और ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि वकीलों ने अब बहिष्कार कर दिया है। फतेहाबाद के रतिया इलाके में कोर्ट परिसर में नए लिफ्ट का शुभारंभ किया गया, जिसमें जेजेपी के सुप्रीमो अजय चौटाला और विधायक नैना चौटाला पहुंचे, लेकिन वकीलों की ओर से इस कार्यक्रम का बहिष्कार किया गया। वकीलों का कहना था कि जेजेपी ने कृषि कानूनों का समर्थन किया था, कृषि कानूनों को किसानों के लिए फायदेमंद बताया और इसी के चलते अब उन्होंने इस कार्यक्रम का बहिष्कार किया है, जिसमें विधायक नैना चौटाला को पहुंचना था।
इसका विरोध कर रहे हैं भी जेजेपी पार्टी है, इन्होंने हमारे बिलों के 3 बिलों की सपोर्ट में किसानी के खिलाफ, किसान मजदूर सभी प्रकार के वकीलों के खिलाफ भी फुल प्रचार किया था और 3 कानूनों की इतनी सपोर्ट की थी। तो चौटाला साहब तो ये कह रहे थे भी ये कानून बनने के लिए है, कानून हटने के लिए नहीं। तो उन्होंने वो तो ठीक है, इस बात के लिए मोदी का एक बार धन्यवाद भी करते हैं कि उन्होंने कानून वापस ले लिए, लेकिन जो जेजेपी पार्टी है इन्होंने इतनी हमारी खिलाफत की है, जो हमारे किसानों की, जमींदारों की, मजदूरों की जो एक वोट लेकर अपने उस वोट को उन्होंने बेच दिया। तो ये दूर से एमएलए आके और सुना है, मैं देखा नहीं, सुना है अजय चौटाला जी भी खुद आए हैं, तो इसका मतलब ये है कोई भी आके हमारी छाती पर नहीं चढ़ेगा, हम उसका विरोध करें।
और चलिए बात करेंगे पानीपत की, जहां अपनी मांगों को लेकर प्रदेश भर की आंगनबाड़ी वर्कर्स ने जिला मुख्यालय के लघु सचिवालय पर सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए धरना दिया। प्रदर्शन कर रही आंगनबाड़ी वर्कर्स ने बताया है कि सरकार ने 2018 में उनकी मांगें मान ली थी, लेकिन अभी तक लागू नहीं की है। चाहे वो 5% इंसेंटिव देने की बात हो या फिर 1500 रुपये हेल्पर के लिए जारी करने की बात हो, जिस पर आक्रोशित आंगनबाड़ी वर्कर्स इस ठंड के दौरान अपने दूध मुहे बच्चों को लेकर हड़ताल पर पहुंची हैं और कहा कि कुछ भी अगर होता है तो इसके लिए सरकार ही जिम्मेवार होगी।
हमारी मांग सरकार से यही है जी, हमारा 2018 में ही हमने जो डिमांड करी थी भी हमारे तनख्वाह बढ़ानी चाहिए, अर्ध कुशल कुशल में लाना चाहिए ना, तो इन्होंने हमारी सरकार ने ये मांग मांगी जी। और जब हमारी कुछ बहनें तो 4 महीने हो गए वहाँ कैथल, सोनीपत वगैरह जैसे करनाल बैठी हुई हैं, जगमती, कमला वगैरह, तो उन्होंने वो 4 महीने बैठ कर ना फिर वो उनको बोल दिया कि भी हम मान लेंगे। अब उनकी माननी नहीं, उन्होंने बोला था भी 8 तारीख तक लेटर भेज देंगे ना, तो उन्होंने कोई लेटर भेजा डिपार्टमेंट में और ना ही मतलब उन्होंने मांग मांगी। अब हमारी पूरी हरियाणा की जो यूनियन है, तो हम आप अपने जैसे पानीपत जिले की अलग बैठी हैं और करनाल की अलग बैठी हैं, घरौंडे की, सब हर जगह बैठी हुई हैं। हमारी सरकार से सिर्फ यही मांग है भी या तो हमारे को सरकारी कर्मचारी घोषित किया जाए, अगर नहीं कर रही है तो अर्ध कुशल और कुशल वाला तो दर्जा दिया जाए।
आंगनबाड़ी का रेंट रुका हुआ है, आंगनबाड़ी की सैलरी रुकी हुई है, हमारा कोई भी काम, हमें ये पीपी का काम दे दिया गया, ट्रिपल पी का काम दे दिया, पोषण ट्रैकर का काम दे दिया गया, लेकिन किसी भी मतलब काम इतने बर्डन सब चीजों का, लेकिन सैलरी किसी नाम पे, सैलरी के नाम पे शून्य है। सैलरी का कहने को ये कहा गया था कि 10 तारीख तक आपकी सैलरी आ जाया करेगी, लेकिन आज हमें तीसरा महीना लग चुका है सैलरी का भी, लेकिन सैलरी अभी तक नहीं आई।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। छोटे से ब्रेक के बाद फौरन लौट रहे हैं। आप देखते रहिए Har Khabar Haryana. नमस्कार।